Good morning students, I hope all of you are fine. Students, previous video में हमने चैप्टर 11 की रीडिंग कंप्लीट कर ली थी। आई होप आपने ये चैप्टर घर पर रीड कर लिया होगा अच्छे से और आपको समझ भी आ गया होगा। सो स्टूडेंट्स, आज हम अपने check point questions, back exercise और वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस करेंगे। ओके, आपने ध्यान से समझना है, साथ साथ अपनी बुक को फिल कर लेना है और नोटबुक भी कंप्लीट कर लेनी है। ओके स्टूडेंट्स, जो हम चेक पॉइंट के क्वेश्चंस नोटबुक में करेंगे वो आपने अपनी फेयर नोटबुक में ही करने हैं। जो मैं आपको नोटबुक में करवा रही हूँ वो नोटबुक में ही करने हैं और जो मैं आपको बुक में फिल करवाऊंगी वो आपने बुक में ही फिल करने हैं students. Okay, so let's do our first question. A scale has 10 line marks each at a gap of 1 centimetre between two consecutive lines. There are 9 equispace lines. What are the minimum and maximum distances that can be measured using this scale? देखिए स्टूडेंट्स, आपको एक स्केल गिवन है, उसमें 10 लाइन मार्क्स गिवन है, हर एक कितने गैप पे, 1 सेंटीमीटर के गैप पे। स्टूडेंट्स, अगर आप ये जो अपना ज्योमेट्री बॉक्स वाला स्केल देखें ना, तो यहाँ पर 10 की बजाय 15 लाइन मार्क्स हैं यहाँ पर। ओके, इट मीन्स ये मैक्सिमम कितना मेजर कर सकता है, 15 सेंटीमीटर तक मेजर कर सकता है। अब इस सम में, इस क्वेश्चन में आपको क्या गिवन है, 10 लाइन मार्क्स गिवन है, तो ये मैक्सिमम कितना मेजर कर सकता है, 10 सेंटीमीटर मेजर कर सकता है। एक तो ये चीज़ बतानी थी आपने, क्या बताना है, what are the minimum and maximum distances that can be measure using this scale. इस स्केल की हेल्प से आप मैक्सिमम कितना, ज़्यादा से ज़्यादा कितना मेजर कर सकते हो, तो ज़्यादा से ज़्यादा तो हो जाएगा स्टूडेंट्स 10 सेंटीमीटर, और कम से कम मिनिमम, मिनिमम कितना हो जाएगा, 1 मिलीमीटर होगा स्टूडेंट्स वो, यानी कि आप इसको कह सकते हैं 0.1 सेंटीमीटर। इस तरीके से देखिए, क्योंकि आपको पता है कि 1 सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर होते हैं, 10 मिलीमीटर होते हैं। ओके, और 1 सेंटीमीटर के बीच में यहाँ पर 9 इक्वी स्पेस लाइंस गिवन है। इस, इसके 0 और 1 के बीच में 9 लाइंस गिवन है आपको, तो इट मीन्स ये मिलीमीटर मेजर करेगा। सबसे छोटा जो पार्ट होता है, 1 सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर है ना, तो 1 मिलीमीटर यानी कि 0.1 सेंटीमीटर ये मिनिमम मेजर करेगा और मैक्सिमम मेजर करेगा 10 सेंटीमीटर। देखिए आंसर में क्या लिखेंगे आप, 1 centimetre is divided into 10 equal parts, so each smallest division is equal to 0.1 centimetre. हर एक स्मॉल डिवीजन किसके इक्वल होगी, 0.1 सेंटीमीटर के, यानी कि 1 millimetre. Okay, so minimum distance that can be measured is equal to 0.1 centimetre and maximum distance कितना हो जाएगा, 10 सेंटीमीटर। आप 0.1 सेंटीमीटर की जगह पर स्टूडेंट्स 1 मिलीमीटर भी राइट कर सकते हैं। ये दोनों आंसर्स हमने सेंटीमीटर की फॉर्म में लिखे हैं। ओके, So you have to complete your first question in this way. Now second question, identify two objects at rest and two objects in motion in your classroom. आपकी क्लासरूम में आपने दो दो ऑब्जेक्ट्स बताने हैं रेस्ट पे और मोशन पे। आंसर में क्या लिखेंगे? रेस्ट पे कौन कौन से ऑब्जेक्ट दिख रहे हैं आपको, दिखाई देंगे आपकी क्लासरूम में? ब्लैक बोर्ड और चेयर्स रेस्ट पर हैं, वो मूव नहीं कर रही हैं। मोशन में कौन सी? फ़ैन, अगर आपने स्विच ऑन किया हुआ है फ़ैन को, टीचर मूवमेंट करता रहता है, समझाता रहता है आपको कुछ, और स्टूडेंट्स भी अपनी बुक्स वगैरह निकालते रहते हैं, तो मोशन में रहते हैं। Okay students, now next question is classify these objects in groups of stationary objects, objects in motion and objects in continuous motion. देखिए स्टूडेंट्स, जो भी आपको यहाँ पर ऑब्जेक्ट्स गिवन है, जैसे अर्थ ट्री गिवन है, अर्थ गिवन है, आपने इनको कैटेगरी में डिवाइड करना है। तीन कैटेगरी हैं यहाँ पर। एक स्टेशनरी ऑब्जेक्ट्स की कैटेगरी हो सकती है, या ऑब्जेक्ट इन मोशन, या objects in continuous continuous motion. It means लगातार मोशन में होना। ओके, सो जैसे अगर हम ए पार्ट की बात करें, ट्री है स्टूडेंट्स, ये स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है, मतलब कि एक ही जगह पर फिक्स है students. Okay, so answer will be stationary object. Earth है स्टूडेंट्स, लगातार मूव करती रहती है, आपको पता है सन के चारों तरफ चक्कर लगाती रहती है और अपनी एक्सिस पे भी घूमती रहती है। So object in continuous motion. C part है फॉलिंग रेन ड्रॉप, पानी की बूंद गिर रही है स्टूडेंट्स, बारिश की बूंद गिर रही है, तो वो किस में होगी? मोशन में होगी, object in motion. Heart beat, ये तो हमेशा होती रहती है, कंटिन्यूस मोशन है, ऑब्जेक्ट इन कंटिन्यूस मोशन। बहुत ईजी है स्टूडेंट्स, आप बहुत ईजीली इनको आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं। E part, stone falling down a slope, एक झुक झुकाव वाली जगह से कोई स्टोन गिर रहा है स्टूडेंट्स, पत्थर गिर रहा है, तो ऑब्जेक्ट इन मोशन है, वो मोशन में है इस टाइम पे। Now second hand of a clock, clock में जो सेकंड हैंड है स्टूडेंट्स वो चलती रहती है, कंटिन्यूस मोशन में होती है, so object in continuous motion. G part, a car passing over a bridge, एक पुल के ऊपर से कार जा रही है, उस टाइम किस में है वो? मोशन में है, सो ऑब्जेक्ट इन मोशन। तो ये कैटेगरी बतानी थी आपने। एक पार्ट और रहता है यहाँ पर, H part, your school building, आपकी स्कूल बिल्डिंग जो है स्टूडेंट्स वो क्या है? स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है। ओके, एक ही जगह पर फिक्स है, अपनी पोजीशन चेंज नहीं कर रही है। Okay, so this will be your answer. Now next question is give two examples of combination of translatory and rotational motion. आपने दो एग्जाम्पल देने हैं स्टूडेंट्स ऐसे ऑब्जेक्ट्स के जो ट्रांसलेटरी मोशन भी शो कर रहे हैं और रोटेशनल भी। देखिए first, motion of the wheel of a car, car का जो व्हील है स्टूडेंट्स वो सीधा भी जा रहा है, ट्रांसलेटरी मोशन हो गया, और घूमते घूमते राउंड राउंड शेप में जा रहा है ना, तो ये रोटेशनल मोशन हो गया। So motion of the wheel of the car. Second क्या हो जाएगा? Motion of a ball rolling on the ground, ground पे कोई बॉल रोल कर रही है, घूमती हुई जा रही है, उसमें कौन सा मोशन होगा? ट्रांसलेटरी भी होगा, सीधी भी जा रही है और घूमते हुए जा रही है, इसलिए रोटेशनल भी होगा स्टूडेंट्स। ओके, सो ये आपने क-, यहाँ तक कंप्लीट कर लेने हैं अपने चेक पॉइंट क्वेश्चंस नोटबुक में। Okay, now very short answer questions. First question is very easy. What is the SI unit use to measure distances? जब हमने चैप्टर किया स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया था कि जो डिस्टेंस की एसआई यूनिट होती है, स्टैंडर्ड यूनिट कौन सी होती है, मीटर होती है। किलोमीटर और सेंटीमीटर जो होती हैं वो एसआई यूनिट नहीं होती हैं students. Second question, name the modern fastest mode of transport. सबसे तेज चलने वाला मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट बताना है, मॉडर्न जो आधुनिक टाइम का, वो रॉकेट हो जाएगा स्टूडेंट्स, बहुत तेज चलता है। Now next is question number 3, express 3.46 metre length in millimetre units. आपने 3.46 मीटर को स्टूडेंट्स मिलीमीटर में एक्सप्रेस करना है। अब देखिए, आपको पता है स्टूडेंट्स, मैथमेटिक्स में भी मैंने आपको बताया है कि 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं और 1 सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होते हैं। अभी मैंने स्केल वाले क्वेश्चन में भी आपको बताया है। ओके, अब देखिए, जब आप मीटर से सेंटीमीटर पर जाएंगे तो 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, it means 3.46 metre is equal to 3.46 multiply by 100, मतलब ये सेंटीमीटर में कन्वर्ट हो गया। अब पॉइंट कैसे लगाते हैं, पहले सीधा मल्टीप्लाई कर दो 34600, अब दो डिजिट छोड़ के पॉइंट लगा दो 346, it means 346 centimetre तो यहाँ तक हो गया, ये सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दिया आपने। अब आपको मिलीमीटर में करना है तो क्या करोगे, आपको पता है कि 1 सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होते हैं, तो इसको 10 से और मल्टीप्लाई कर दो, मिलीमीटर में कन्वर्ट हो गया, हो जाएगा ये। Okay, so answer will be 3460 millimetre. Okay students, 3460 millimetre will be your answer. इस तरीके से आपने बस यूनिट कन्वर्ट करनी थी यहाँ पे। Now next question is, a scale has 10 divisions between two consecutive centimeter marking. What is the minimum distance that can be measured using this scale? बिल्कुल सेम क्वेश्चन है स्टूडेंट्स जो हमने चेक पॉइंट का फर्स्ट क्वेश्चन किया था। इसमें मिनिमम डिस्टेंस बताना है कि ये स्केल कितना मेजर कर देगा। 10 डिवीजन्स हैं इसमें, 10 डिवीजन्स हैं सेंटीमीटर की मार्किंग के बीच में, मतलब कि 0 और 1 के बीच में, 0 और 1 के बीच में यहाँ पर 10 डिवीजन्स हैं एक तरीके से। तो मिनिमम डिस्टेंस कितना ये मेजर कर देगा, वही 1 मिलीमीटर कह लो या 0.1 सेंटीमीटर कह लो, जैसे हमने फर्स्ट क्वेश्चन में किया था। So answer will be minimum distance that can be measured is equal to 1 millimetre. Okay students, now last question of very short answer questions. What are stationary objects? Stationary object क्या होते हैं? देखिए, the objects with fixed positions on earth are called stationary objects. ऐसे ऑब्जेक्ट्स अर्थ के ऊपर जिनकी पोजीशन फिक्स है स्टूडेंट्स, उनको हम क्या बोलते हैं? स्टेशनरी ऑब्जेक्ट्स बोलते हैं। ओके, सो आपने वेरी शॉर्ट आंसर्स कंप्लीट कर लेने हैं आपने। अब एक चेक पॉइंट क्वेश्चंस जो आपकी बुक में है स्टूडेंट्स, वो एक बार आपने फिल करने हैं। ये पेज नंबर 134 रहेगा आपका।
ये फिल करने हैं आपने, मैं करवा देती हूँ। देखिए, say whether these statements are true और फॉल्स। आपने ट्रू फॉल्स बताना है स्टूडेंट्स। फर्स्ट देखिए, a motion in which each part of a body or an object moves an equal distance at same time is called an oscillatory motion. ये बिल्कुल गलत बात है स्टूडेंट्स, ये ट्रांसलेटरी मोशन होता है। जब हमें डेफिनेशन करी ना चैप्टर में तो मैंने बताया था आपको, ये ट्रांसलेटरी मोशन होता है, ऑक्सीलेटरी नहीं होता। जब किसी, अ, किसी ऑब्जेक्ट का ऐसा मोशन जिसमें उसका हर एक पार्ट इक्वल डिस्टेंस कवर कर रहा है इक्वल इंटरवल्स ऑफ टाइम में। Okay students, second, translatory motion is a straight in a straight line is called rectilinear motion. Translational motion जब सीधी लाइन में होता है तो रेक्टिलिनियर बोलते हैं, बिल्कुल सही बात है, और कर्व्ड में होता है तो कर्विलिनियर बोलते हैं, ये भी मैंने बताया था आपको। So this will be true. The motion of a potter's wheel is vibratory motion. No students, जो पॉटर का व्हील होता है, मटका बनाने वाला जो व्हील है, उसका मोशन रोटेटरी मोशन होता है student. So this will be false. The movement of a swing is a periodic motion, बिल्कुल सही बात है। स्विंग जो झूला होता है ना स्टूडेंट्स, वो पीरियोडिक मोशन होता है, ऑक्सीलेटरी है ना, और सारे के सारे ऑक्सीलेटरी क्या होते हैं, पीरियोडिक मोशन भी होते हैं। So it will be true. All translatory motions are periodic motions, ये सही बात नहीं है स्टूडेंट्स, यहाँ पर ऑक्सीलेटरी आना चाहिए था। All oscillatory motions are periodic motions. Okay, so you have to complete this one. Now give two examples of a combination of translatory and rotational motion. ये जो क्वेश्चन है स्टूडेंट्स, अभी अभी मैंने आपको करवाया है इसी वीडियो में, चेक पॉइंट क्वेश्चंस में, वो आपने नोटबुक में करना है। ओके, थर्ड ये बुक में ही करना है। A fan exhibits dash motion when switched on. जब फैन को स्विच ऑन कर देते हैं तो कौन सा मोशन होता है उसमें, सर्कुलर मोशन होता है। ओके, या फिर रोटेटरी कह सकते हैं आप। A swing has dash motion, झूले का मोशन कौन सा होता है, ऑक्सीलेटरी मोशन होता है। Okay, an accelerator has dash motion. Accelerator का मतलब होता है स्टूडेंट्स, जैसे आपने कभी मॉल में गए हो तो देखा होगा स्टेयर्स होती हैं चलती हुई, मूविंग स्टेयर्स होती हैं वहाँ पर, उनको हम क्या बोलते हैं, एक्सेलरेटर बोलते हैं। ओके, उनका जो मोशन होता है वो ट्रांसलेटरी भी होता है और पीरियोडिक भी होता है। So answer will be translatory as well as periodic. और ये हमें स्टूडेंट्स, अ, एयरपोर्ट वगैरह पर भी देखने को मिलती है, देखी भी होंगी आपने। Okay students, so in this way you have to complete this check, uh, check point. Now let's come to exercise. ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस और करवा देती हूँ मैं आपको। Which of this can not be used as unit of length measurement. इनमें से कौन सी लेंथ मेजर करने के लिए यूज़ नहीं करी जा सकती? स्टोन्स, स्टोन्स नहीं यूज़ किए जा सकते स्टूडेंट्स। थ्रेड को भी कर सकते हैं, फिस्ट जो मुट्ठी होती है उसको भी कर सकते हैं, फुट को भी कर सकते हैं। Second question, what is a distance of 2.5 metre not equal to. देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर थोड़ी सी करेक्शन करनी है आपने।
2.5 मीटर्स जो है ना वो 250 सेंटीमीटर के इक्वल भी होता है, 2500 मिलीमीटर के भी इक्वल होता है जब आप यूनिट कन्वर्ट करके देखोगे। ये 0.0025 किलोमीटर के इक्वल भी होता है, लेकिन ये जो सी पार्ट में आपको यूनिट कन्वर्जन गिवन है ना स्टूडेंट्स, ये आपको रॉन्ग गिवन है। जब आप इसको किलोमीटर में कन्वर्ट करेंगे ना तो एक ज़ीरो और आने थे यहाँ पे, मीन्स ये वाला ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, लेकिन ये वाला रॉन्ग है। यहाँ पर क्वेश्चन में भी आप यहाँ पर नोट ऐड कर लेना, ओके, कि 2.5 मीटर इनमें से किसके इक्वल नहीं है। Now third question, identify the object in motion among these. Motion में कौन सा होगा इसमें से? Bulb fixed in a holder, ये तो रेस्ट पर है। Ceiling fan in switch off state, switch off वाला फैन है तो ये भी रेस्ट पर है। Second hand of a clock, ये मोशन में है student, so answer will be C part. Road भी स्टेशनरी है एक तरीके से, okay. Fourth, heart beat is a dash motion. Heart beat जो होती है स्टूडेंट्स पीरियोडिक मोशन होता है, एक इंटरवल के बाद रिपीट करता है खुद को। Fifth, periodic motion is use to measure dash. Periodic motion को हम टाइम इंटरवल को मेजर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था स्टूडेंट्स आपको, जैसे अर्थ रोटेट करती है, अर्थ रिवॉल्व करती है सन के चारों तरफ, ओके, 365 डेज उसका जो है टाइम इंटरवल है स्टूडेंट्स, ओके। सो इस तरीके से पीरियोडिक मोशन को हम टाइम इंटरवल मेजर करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। आपने स्टूडेंट्स ये वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस अपनी बैक एक्सरसाइज फिल कर लेनी है, चेक पॉइंट क्वेश्चंस जो नोटबुक वाले हैं नोटबुक में कर लेने हैं और बुक वाले बुक में फिल करने हैं आपने, और लर्न भी करना है स्टूडेंट्स, यही आपका होमवर्क रहेगा आज का। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट वीडियो में हम शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस कंप्लीट करेंगे। Okay, thank you.